Hello my dear students, मैं हूं Meenakshi from Pawan Wagh academy. बच्चों, Pawan Wagh Academy में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, हम लोग देख रहे हैं class 12 का chapter 3 kinetic theory of gases and radiation and आज है उसका लेक्चर नंबर 12, जिसमें हम लोग देखने वाले हैं एक 3.13 topic Kirchhoff's law of heat radiation and theoretical proof. लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं, नोटबुक एंड पेन लेके बैठे, टेक्स्ट बुक लेके बैठे, जब मैं बोलूँगी एक्सरसाइज का सवाल है वहाँ पे टिक करो, और उसके साथ साथ मैं सीईटी के भी सवाल लेने वाली हूँ, jee का भी सवाल लेने वाले हैं। तो आज इस क्वेश्चन, आज इस टॉपिक, सॉरी, आज इस लेक्चर के एंड में हम लोग एक सीईटी का सवाल देखेंगे 2020 का, एंड एक jee का पुराना सवाल 2003 का, वो भी हम लोग देखेंगे। ठीक है, सवाल बहुत ही आसान पूछा गया था 2003 में, जो कि डिपेंड्स है किरचॉफ्स लॉ के ऊपर। ठीक है, तो बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं, Pawan Wagh Academy का ऐप भी है, ये ऐप ज़रूर डाउनलोड कीजिए। उसमें आपको नोट्स मिल जाएंगे, उसमें आपको सभी वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे और टॉपिक से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज़ भी मैं प्रोवाइड करूंगी, वो भी आपको मिल जाएंगे। ठीक है, सीईटी के मतलब प्रीवियस ईयर पूछे गए जे डबल ई neet सीईटी के क्वेश्चंस भी मैं वहाँ पे अपलोड करने वाली हूँ, तो हो सके तो ऐप ज़रूर डाउनलोड करें, आपको सभी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे मिल जाएगी। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का lecture 3.13 Kirchhoff's law of heat radiation and its theoretical proof. तो बच्चों, किरचॉफ्स नाम का जो साइंटिस्ट था, जो साइंटिस्ट थे सॉरी, तो उन्होंने बहुत सारे इन्वेंशंस किए हैं फिजिक्स में, जैसे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक करंट इलेक्ट्रिसिटी से भी रिलेटेड उनके इन्वेंशंस है। उन्होंने Kirchhoff's current law, Kirchhoff's voltage law भी बहुत सारे रिलेटेड टू that बहुत सारी कंसेप्ट उन्होंने एक्सप्लेन की है। और रेडिएशन में भी उनका बहुत अच्छा इन्वेंशन रहा है। तो रेडिएशन में क्या इन्वेंशन था, इसी की आज हम लोग बात करने वाले हैं। तो बच्चों, किरचॉफ्स नाम के साइंटिस्ट ने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि जो एक हीट गुड एब्जॉर्बर होता है, मतलब कोई भी बॉडी जो गुड एब्जॉर्बर होती है वो एक गुड इमीटर भी होती है। जैसे कि कल बहुत दिनों से हम लोग अभी जितने भी लेक्चर्स हुए हर एक लेक्चर में हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि मान लो ये बॉडी यहाँ पे है, ओके, एक बॉडी हमने यहाँ पे ली, ये बॉडी क्या कर रही है, हीट को एब्जॉर्ब करने का काम कर रही है, ओके।
तो ये बॉडी हीट एब्जॉर्ब करेगी और हीट एब्जॉर्ब करने के बाद वो हीट को इमिट भी करेगी। मतलब एक बार इसने हीट एब्जॉर्ब कर ली तो उसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा। ओके, ये एब्जॉर्ब करेगी, एब्जॉर्ब करने के बाद उसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा। टेम्परेचर इंक्रीज होगा, क्यों इंक्रीज होगा? जैसे कि प्रीवोस थ्योरी में हम लोगों ने स्टडी किया था कि कोई भी बॉडी जो होती है वो गुड इमिटर होती है और temperature increase, I mean heat absorb करने के बाद वो टेम्परेचर इंक्रीज कैसे करती है? क्योंकि वहाँ के मॉलिक्यूल्स जो है उनका वाइब्रेशन बढ़ता है, उनकी वेलोसिटी बढ़ती है और वेलोसिटी बढ़ने के बाद काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, उसकी वजह से उसका टेम्परेचर इंक्रीज होता है। तो वो बॉडी एक गुड इमिटर बनेगी, मतलब हीट एब्जॉर्ब करने के बाद हीट इमिट करने का काम वो अभी करेगी। तो यहाँ पे ये बॉडी अभी क्या बनेगी, एक गुड इमिटर भी बनेगी, गुड इमिटर बनेगी। इसका मतलब Kirchhoff's, according to Kirchhoff's law, जो गुड एब्जॉर्बर होता है वही क्या होता है, गुड इमिटर भी होता है। गुड एब्जॉर्बर, बच्चों इसी के ऊपर है ना एक क्वेश्चन पूछा गया था सीईटी 2020 में थ्योरेटिकल, मैं बताऊंगी आपको चैप्टर इस लेक्चर के एंड में। Good absorber is a good emitter, जो गुड एब्जॉर्बर होता है वो एक गुड इमिटर भी होता है, ऐसे किरचॉफ्स नाम के साइंटिस्ट ने बोला था। तो अगर ये गुड एब्जॉर्बर गुड इमिटर है, इसका मतलब क्या बच्चों? इसका मतलब इसका जो कोएफिशिएंट ऑफ, कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन होगा, कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन होगा, wait a minute, coefficient of absorption होगा वही इसका क्या रहेगा, कोएफिशिएंट ऑफ इमिशन रहेगा, coefficient of emission. Okay, that means A is equal to E हम लोग बोल सकते हैं, और इमिशन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, इमिसिविटी बोलते हैं, इमिसिविटी बोलते हैं। तो बच्चों ये था Kirchhoff's law of heat radiation. मतलब ये मैंने आपको जस्ट एक इंफॉर्मेशन दी है, एक्चुअली इसका स्टेटमेंट जो है वो कुछ अलग है। तो स्टेटमेंट देख लेते हैं हम लोग, उसके बाद हम लोग उसका थ्योरेटिकल प्रूफ भी देखेंगे। तो बच्चों स्टेटमेंट देखो क्या था, पहले स्टेटमेंट पढ़ लो, उसके बाद मैं इसको डिटेल में एक्सप्लेन करके बताऊंगी आपको। स्टेटमेंट क्या था देखो, at a given temperature the ratio of emissive power to coefficient of absorption of a body, मतलब रेशो ऑफ, रेशो लेना है हमें किसका, emissive power to coefficient of absorption. Emissive power मतलब क्या, यहाँ पे आर हम लोग लेने वाले हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया इमिसिव पावर लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने स्टडी किया। इमिसिव पावर मतलब क्या होता है, कैपिटल आर।
तो किसका किसका रेशो लेना है हमें? इमिसिव पावर का, इमिसिव पावर का एंड कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन मतलब ए का। Emissive power to the coefficient of absorption ये किसके इक्वल होता है? दैट इज इक्वल टू होता है emissive power of perfect black body, मतलब क्या? आर बी, जो हमने कल बात की थी इसके बारे में बच्चों, होप सो आपको पता होगा, होप सो आपको याद होगा। अगर नहीं देखा है प्रीवियस लेक्चर तो ये लेक्चर देखने से पहले वो लेक्चर जरूर देखें। Ratio of emissive power to the coefficient of absorption that is equal to emissive power of a perfect black body, ये इसका फॉर्मूला है। लेकिन आप लोग बोलोगे मैम अभी तो आपने बताया कि कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन किसके इक्वल होता है, इमिसिविटी के, मतलब कोएफिशिएंट ऑफ इमिशन के इक्वल होता है, तो फिर ये तो हमें अलग ही स्टेटमेंट दिख रहा है, बताती हूँ कैसे। <coughs> सॉरी, देखो यहाँ पे अगर मैं ए को इस साइड शिफ्ट करती हूँ, ए को इस साइड शिफ्ट करने के बाद आर एज इट इज रहेगा। अगर हम आर बी को उस साइड शिफ्ट करेंगे, मतलब ब्लैक बॉडी रेडिएशन का इमिसिव पावर जो है अगर मैं उसको उधर शिफ्ट करती हूँ तो बच्चों ये किसका रेशो बन गया? कल के लेक्चर में हमने इसके बारे में स्टडी किया था, यही रेशो किसका है? इमिसिविटी का, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? ई, कोएफिशिएंट ऑफ इमिशन। इसका मतलब ए इज इक्वल टू क्या है? ई होता है, A is equal to E होता है। ठीक है, आया समझ में? तो ये हमारा पहला स्टेटमेंट हो गया बच्चों। At a given temperature the ratio of emissive power to coefficient of absorption of a body is equal to the emissive power of a perfect black body at the same temperature for all wavelengths. It is very important for all wavelengths. मतलब क्या, अगर ये कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन मान लो हम लोग रेड कलर का लेते हैं, आपको पता है ना विबग्योर, विबग्योर सबको पता है बच्चों। आज हम आगे ये लेक्चर में नहीं लेकिन आगे का जो लेक्चर है उसमें हम लोग इसको डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। विबग्योर पता है सबको? तो बच्चों जो विबग्योर है उसमें आपको पता होगा जो रेड कलर है उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है। वेवलेंथ पता है ना, वेवलेंथ मतलब क्या, दो क्रेस्ट या दो ट्रेफ के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, this is called as wavelength. तो बच्चों जो रेड कलर होता है उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, उससे कम किसकी वेवलेंथ होती है, ऑरेंज की, इससे कम वेवलेंथ होती है ऑरेंज कलर की, उससे कम वेवलेंथ होती है ग्रीन कलर, येलो ग्रीन ऐसे, और सबसे कम किसकी होती है, सबसे कम होती है वॉलेट कलर की। तो ऐसे वेव्स अलग अलग होती है, उनकी वेवलेंथ अलग अलग होती है। तो मान लो हम लोग यहाँ पे आ, किसी पर्टिकुलर वेवलेंथ का रेडिएशन स्टडी कर रहे हैं, मान लो मैं ग्रीन कलर का रेडिएशन स्टडी कर रही हूँ, तो ग्रीन कलर का एब्सॉर्प्शन होगा तो ग्रीन कलर का ही इमिशन होगा। इसका मतलब ए ऑफ लैम्बडा, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, A of lambda is equal to E of lambda. और बच्चों इसी के ऊपर बेस्ड हमारा सेकेंड स्टेटमेंट, मतलब उसी को और करके हम लोग सेकेंड स्टेटमेंट लिख सकते हैं। तो सेकेंड स्टेटमेंट देखो क्या है, for a body emitting and absorbing thermal radiation, body emitting and absorbing thermal radiation मतलब heat, body emitting and absorbing thermal radiation in thermal equilibrium. Thermal equilibrium मतलब क्या, बॉडी का इमिशन एंड एब्सॉर्प्शन दोनों जब इक्वल हो जाएगा उसी को हम लोग बोलते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम। या फिर कल मैंने इसकी बात की थी कि उसका जो टेम्परेचर है वो अभी कांस्टेंट हो जाएगा, वो ना हीट इमिट करेगी ना एब्जॉर्ब करेगी, वहाँ पे वो रेस्ट पोजीशन में आएगी, उसको हम लोग बोलेंगे थर्मल इक्विलिब्रियम। टेम्परेचर उस, उसका सराउंडिंग के साथ सेम होगा तो उसको हम लोग थर्मल इक्विलिब्रियम बोलेंगे। The emissivity is equal to its absorptivity, मतलब वही A is equal to E, emissivity is equal to absorptivity. Okay, तो ये है बच्चों second statement, for a body emitting and absorbing thermal radiation in thermal equilibrium the emissivity is equal to its absorptivity, और उसी को हम लोग लिखते हैं A is equal to E, और उसी को हम लोग लिखते हैं A of lambda is equal to E of lambda. तो बच्चों ये है हमारा किरचॉफ्स लॉ, और इसी के ऊपर बेस्ड अभी इसका थ्योरेटिकल प्रूफ जो है वो हमें देखना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इसका थ्योरेटिकल प्रूफ। ये इसके ऊपर आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और आपके टेक्स्ट बुक के एक्सरसाइज में भी इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है, state and prove Kirchhoff's law of heat radiation, ऐसा एक्सरसाइज में सवाल पूछा गया है। तो ये स्टेटमेंट आप लोग एज it is लिखोगे। अब इसका प्रूफ कैसे लिखना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखते हैं बच्चों इसका थ्योरेटिकल प्रूफ। यहाँ पे हम लोग सबसे पहले पॉइंट में लिखेंगे, दो बॉडीज हम लोग कंसिडर करने वाले हैं। Consider two bodies, two objects बोलो या फिर बॉडीज बोलो, टू ऑब्जेक्ट्स, दो ऑब्जेक्ट्स, एक को मैं नाम देती हूँ ए, जो कि क्या है, this is ordinary body, ordinary body मतलब जो ब्लैक बॉडी नहीं है, परफेक्ट ब्लैक बॉडी नहीं है। और दूसरी मैं लेती हूँ यहाँ पे बी, बी क्या है यहाँ पे, perfectly black body, perfectly black body. Okay, ऐसे दो बॉडीज हमने यहाँ पे ली है। उसके बाद मान लो, अब मैं यहाँ पे आपको डायग्रामेटिकली समझाने की कोशिश करती हूँ। मान लो ये ए बॉडी है एंड ये बी बॉडी है, ठीक है। इस बॉडी के ऊपर मैंने कितनी अमाउंट ऑफ हीट रेडिएट की है, मान लो Q amount of heat radiate की, इसके ऊपर भी मैंने Q amount of heat incident की है, sorry Q amount of heat incident की है दोनों के ऊपर। ओके, अब मान लो ए ऑर्डिनरी बॉडी है तो ये ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब नहीं करेगी, क्योंकि परफेक्ट ब्लैक बॉडी होती तो पूरी के पूरी हीट एब्जॉर्ब कर लेती है, बट ये ऑर्डिनरी बॉडी है तो ये ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब नहीं करेगी। मान लो इसने क्यू ए जितनी हीट एब्जॉर्ब की है, ठीक है, और परफेक्ट ब्लैक बॉडी जितनी हीट इसने एब्जॉर्ब की है उतनी ही हीट इमिट करेगा। ओके, मान लो इसकी इमिसिव पावर हम लोग आर लेते हैं एंड इसकी इमिसिव पावर हम लोग आर बी लेते हैं। अब इसकी इमिसिव पावर ये क्यू के इक्वल रहेगी, क्योंकि इसका जितना रेट ऑफ एब्सॉर्प्शन है उतना ही उसका रेट ऑफ इमिशन रहेगा। जितनी हीट उसने एब्जॉर्ब की है उतनी ही हीट वो इमिट करेगी। इसका मतलब यहाँ पे Q is equal to क्या है, आर बी है। तो ए ऑर्डिनरी बॉडी है, बी परफेक्टली ब्लैक बॉडी है। उसके बाद मान लो आर हम लोग लेते हैं यहाँ पे, नहीं पहले क्यू लेते हैं, स्टेप बाय स्टेप लिखेंगे ऐसे ही आंसर को। उसके बाद हम लोग क्यू लेते हैं, मान लो amount of heat, amount of heat incident on, amount of heat incident on ordinary या फिर बॉडी ए ऐसे लिखो, है ना, incident on body A. Okay, similarly Q A is equal to amount of heat, amount of heat radiated, amount of heat radiated from body A. Okay, amount of heat radiated from body A. Similarly यहाँ पे Q जो है, Q हो गया, R, R लेते हैं अभी। R क्या है, R is equal to emissive power, emissive power of body A, right? Then RB is equal to emissive power, emissive power, ऐसे ही आंसर लिखना है बच्चों एग्जाम में, ऑफ बॉडी बी। ओके, अब हम बात करते हैं इसका कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन क्या रहेगा। देखो कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन का फॉर्मूला ऑलरेडी हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर्स में लर्न किया है, तो इसका कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन का क्या रहेगा, coefficient of absorption of body A, A is क्या बनता है, A is equal to amount of heat absorb divide by total amount of heat incident on it. तीनों डेफिनेशंस मैंने बताई है ना। कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन क्या होता है ये, कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है, amount of heat reflected by body divide by total amount of heat incident on it. And coefficient of transmission क्या होता है, amount of heat transmitted divide by Q. मैंने आपको बताया है कि जो टोटल अमाउंट ऑफ हीट हम बॉडी के ऊपर फॉल करते हैं उसमें से कुछ हीट एब्जॉर्ब होती है, कुछ हीट रिफ्लेक्ट होती है, कुछ हीट ट्रांसमिट होती है, है ना। कुछ हीट एब्जॉर्ब होती है, कुछ हीट रिफ्लेक्ट होती है, कुछ हीट ट्रांसमिट होती है। तो ये दो, यहाँ पे इसकी ज़रूरत नहीं है हमें, हम लोग एब्सॉर्प्शन के बारे में ही सोच रहे हैं, ठीक है। तो ये मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में इसको एक्सप्लेन किया है, वहाँ से आप, आप लोग इसको स्टडी कर सकते हैं। तो बच्चों देखो, उसके बाद हमें यहाँ से क्यू ए मिल जाएगा। क्यू ए कितना मिलेगा आपको, ए इंटू क्यू जितना मिलेगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हम लोग बाद में यूटिलाइज करने वाले हैं, इसको ब्रैकेट डाल के रखो, ठीक है। उसके बाद देखो बच्चों, अभी मैंने आपको बताया और प्रीवोस्ट थ्योरी भी बताती है कि जितना हम लोग हीट एब्जॉर्ब करें उतना ही हीट क्या हो रहा है, इमिट हो रहा है। इसका मतलब heat absorption is equal to क्या होता है, हीट इमिशन होता है। तो हम लोग बोलेंगे यहाँ पे amount of heat absorb, amount of heat absorbed is equal to क्या होता है, amount of heat, amount of heat radiated, amount of heat radiated, right. तो अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब कितना है यहाँ पे, क्यू ए जितना है, इज इक्वल टू क्या है, that is equal to R, okay. तो यहाँ पे हम लोग क्यू ए की जगह पे क्या फॉर्मूला पुट करेंगे, A into Q is equal to क्या होता है, आर होता है। इस क्यू को हम लोग उधर शिफ्ट कर सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे देखो, फॉर परफेक्टली ब्लैक बॉडी के लिए क्या आएगा, for perfect black body, for perfect black body, perfect black body Q is equal to क्या होता है, that is equal to R B होता है, है ना। तो अगर हम लोग इन दोनों को डिवाइड करें या फिर आप इस क्यू की जगह पे ये आर बी पुट कर सकते हैं, तो ये इक्वेशन क्या बनेगा, R divide by Q, right. ये क्यू को मैंने इधर शिफ्ट किया तो इस साइड जाके उसको डिवाइड करना होगा, तो A is equal to R divide by Q बनेगा, लेकिन क्यू क्या है, that is equal to R B. तो ए इज इक्वल टू हम लोग लिख सकते हैं R divide by R B. तो बच्चों R divide by R B ही क्या होता है, R divide by R B होता है कोएफिशिएंट <coughs> Sorry, coefficient of emission, coefficient of emission, इसी को हम लोग बोलते हैं ई, है ना। तो इसकी जगह पे R divide by R B की जगह पे मैं ई पुट कर सकती हूँ, that is equal to E. Okay, तो ऐसे आप लोग इसका थ्योरेटिकल प्रूफ लिखोगे बच्चों। इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट निकाल के अपनी नोटबुक में एज it is आपको कॉपी करना है। बस इतना याद रखो कि किरचॉफ्स ने कहा था कि गुड एब्जॉर्बर क्या होता है, गुड इमिटर भी होता है। That is very important statement, वहीं से क्वेश्चन आपको आया है। सबसे पहले हमने देखा किरचॉफ्स लॉ, जिसका हमने स्टेटमेंट देखा, एंड then दो टाइप के स्टेटमेंट है उसमें ए इज इक्वल टू, अगर कुछ याद ना आए ना तो बस इतना लिख के आओ, the coefficient of absorption is equal to coefficient of emission, इतना बस लिख के आओ, ठीक है। उसके बाद देखते हैं बच्चों, ये एक क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन क्या है, if R is equal to one then it is white body. अगर R is equal to one है मतलब पूरी के पूरी हीट यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रही है, तो क्या ये वाइट बॉडी है, ऐसे उन्होंने पूछा है। क्या ये ट्रू है? देखते हैं ट्रू है कि नहीं। देखो हमें पता है, we know that, what we know, हम लोगों ने इसको एक्सप्लेन किया था, आपको याद होगा कि A is equal to क्या होता है, ऑलरेडी मैंने आपको बताया, Q A upon Q, right. Then R is equal to क्या होता है, Q R upon Q, and T is equal to क्या होता है, Q T upon Q. Already इसको बहुत डिटेल में मैंने बताया है। मतलब amount of heat, coefficient of absorption, coefficient of reflection, coefficient of transmission. इसका मतलब मैंने आपको क्या बताया, मान लो एक सरफेस हमने यहाँ पे लिया है, इस सरफेस के ऊपर मान लो मैंने Q जितनी हीट को इंसिडेंट किया, कितनी हीट को, Q जितनी हीट को इंसिडेंट किया, इसमें से इस सरफेस ने कुछ एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली, कुछ एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली, मान लो QA जितनी एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली, कुछ एनर्जी रिफ्लेक्ट कर दी, मान लो QR जितनी एनर्जी रिफ्लेक्ट कर दी, कुछ एनर्जी ट्रांसमिट कर दी, मान लो QT जितनी एनर्जी ट्रांसमिट कर दी। Then amount of heat absorb, right, amount of heat absorb divide by amount of heat incident on it, इस रेशो को हम लोग बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ एब्सॉर्प्शन, जिसकी मैंने यहाँ पे बात की है। A is equal to होता है Q A divide by Q, okay. Similarly R is equal to होगा Q R upon Q and T is equal to होगा Q T upon Q, total amount of heat incident. अगर हम ये टोटल Q की बात करें बच्चों तो ये कितना होता है, Q is equal to होता है Q A plus Q R plus Q T, और इसको अगर मैं डिवाइड बाय Q कर दूं तो ये डिवाइड बाय Q बनेगा, डिवाइड बाय Q बनेगा, डिवाइड बाय Q बनेगा, डिवाइड बाय Q बनेगा, तो ये हमें मिलेगा वन, ये किसका फॉर्मूला हो गया, ए का, ये किसका फॉर्मूला हो गया, आर का, एंड ये किसका फॉर्मूला हो गया, टी का। तो बच्चों A plus R plus T is equal to होता है वन, और ये क्या बता रहे हैं कि are is equal to क्या है, वन। अगर R is equal to directly one, इसका मतलब ये क्वांटिटी जीरो, ये क्वांटिटी जीरो, इसका मतलब A is equal to zero है and T is equal to zero है, दोनों ऑल्सो इक्वल टू जीरो है। तो बच्चों अगर दोनों भी जीरो है, इसका मतलब Q A is equal to zero है, बट हमारा किरचॉफ्स लॉ क्या कहता है, according to Kirchhoff's law, according to Kirchhoff's law अगर A is equal to zero है तो यहाँ पे ई भी क्या होना चाहिए, implies that E is also equal to zero. और प्रीवोस्ट ने क्या कहा था आपको याद है? प्रीवोस्ट ने कहा था कि above zero degree kelvin temperature वाली सभी बॉडीज क्या करती है, हीट इमिट करने का काम करती है। But it is impossible, it is impossible, ये इम्पॉसिबल है। क्यों इम्पॉसिबल है? क्योंकि because above zero degree kelvin, above zero degree kelvin temperature bodies always radiate heat, always radiate heat energy, radiate heat energy. That means ये जो स्टेटमेंट है ये क्या है, फॉल्स है। Therefore this statement is false, ये फॉल्स है, गलत है ये। आया समझ में सबको? तो ऐसा आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर लिखोगे। बच्चों जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट निकाल लो। ये पहला क्वेश्चन है, एक्चुअली एक्सरसाइज का सवाल नहीं है, बस मैंने, मुझे मिला ये सवाल अच्छा लगा तो इसलिए मैंने इसको स्लाइड में पुट किया है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, that is, हाँ ये देखो, ये हमारे jee 2003 का सवाल है। I think यहाँ पे है ना ईयर नहीं पुट किया तो मैं ईयर यहाँ पे आपको लिख के देती हूँ कब पूछा गया ये सवाल, जे डबल ई 2003 का सवाल है ये। एक्चुअली सवाल बहुत ही आसान था बच्चों, देखो यहाँ पे मैं बताती हूँ उन्होंने क्या कहा है। एक्चुअली इसको सॉल्विंग भी करके दिया है, अगर आप चेक करोगे ना इसका सॉल्विंग सॉल्यूशन बहुत बड़ा है, बट है ना मैं इसको किरचॉफ्स लॉ के लॉ का यूज करके आपको बहुत इजीली बताना चाहती हूँ। कैसे देखो, यहाँ पे ये एक्स है, ये वाई का कर्व दिया है। बोला क्या है देखो, if emissivity of bodies X and Y are E X and E Y, ये एक्स है ये वाई है, इसकी इमिसिविटी क्या दी है देखो, E X and E Y दी है, and absorptive powers are A X and A Y, मतलब इमिसिविटी एंड एब्सॉर्प्टिविटी दोनों की देके रखी है, ठीक है। और नीचे कर्व दिया है, बोला कि कौन सा रिलेशन यहाँ पे करेक्ट आ रहा है। तो बच्चों बहुत सिंपल है, देखो मान लो यहाँ पे दो बॉडीज हैं, ये एक्स है, ये वाई है। I should change the colour. Okay, देखो ये यहाँ पे एक्स बॉडी है एंड ये यहाँ पे वाई बॉडी है, दो बॉडीज है एक्स एंड वाई। ओके, अब यहाँ पे टाइम के साथ साथ ये टाइम है, this is time T, wait a minute, this is time T, and यहाँ पे क्या है, टेम्परेचर है, ये टाइम है, ये टेम्परेचर का कर्व हमें दिया है। तो टाइम के साथ साथ क्या हो रहा है देखो जरा, बॉडी का टेम्परेचर धीरे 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 कम हो रहा है। टाइम के साथ साथ बॉडी का टेम्परेचर कम हो रहा है। यहाँ पे भी टाइम के साथ साथ बॉडी का टेम्परेचर डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, ग्राफ ऐसे है मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। बॉडी का टेम्परेचर कम कब होता है? अगर बॉडी हीट एब्जॉर्ब करे तो टेम्परेचर बढ़ेगा, अगर बॉडी हीट इमिट करे तो टेम्परेचर घटेगा, टेम्परेचर डिक्रीज होगा। तो यहाँ पे ऑब्वियसली बॉडी क्या कर रही है, टेम्परेचर डिक्रीज कर रही है, मतलब हीट को इमिट करने का काम कर रही है। और इन्होंने यही पूछा है कि किसका इमिशन ज़्यादा है, किसका इमिशन कम है, ये ग्राफ के ऊपर से हमें निकालना है। तो देखो बच्चों, बहुत सिंपल है। मैं क्या करती हूँ, यहाँ पे है ना कोई एक ही टेम्परेचर पे एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ करती हूँ। देखो मान लो इस टेम्परेचर पे मैंने ये लाइन यहाँ पे ड्रॉ की, ठीक है, इस टेम्परेचर पे, एंड इसी टेम्परेचर पे ये लाइन भी मैंने यहाँ पे ड्रॉ की। एक मिनट, इसको ना ठीक से निकालते हैं हम लोग, इसको मैं इरेज करती हूँ। देखो इस टेम्परेचर पे ये लाइन मैंने यहाँ पे ड्रॉ की, ओके। सिमिलरली इसी टेम्परेचर पे मैंने यहाँ से भी एक लाइन ड्रॉ की, इतनी। अगर आप देखोगे तो किसका टेम्परेचर, किसका ग्राफ ज़्यादा स्लोप है, इसका इतना ही आ रहा है इस टाइम के अंदर और इसका इतना आ रहा है इस टाइम के अंदर। इसको शॉर्ट वे से आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। देख रहे हैं सब लोग, देखो यहाँ पे कितना आ रहा है, इतना ही आ रहा है, और यहाँ पे इतना आ रहा है, है ना। तो दोनों का ग्राफ देखो किसका ज़्यादा रेट है उतने ही समय में, उतने ही टेम्परेचर पे किसका ज़्यादा रेट है, इसका ज़्यादा रेट है। देखो इमिशन का रेट इसका ज़्यादा है, किसका, वाई का इमिशन का रेट ज़्यादा है, एक्स का इमिशन का रेट कम है। समझ में आया बच्चों? इसका मतलब इसका टेम्परेचर उसी समय के लिए बहुत तेजी से घट रहा है, लेकिन इसका टेम्परेचर उस समय के लिए धीरे धीरे घट रहा है। इसका मतलब इमिशन रेट ई वाई का ज़्यादा है एंड ई एक्स का कम है, है ना। तो हमें ये रिलेशन मिलना चाहिए, E Y is equal to E Y is greater than E X, हमें ये मिलना चाहिए। E Y is greater than E X ये हमें मिलना चाहिए। And according to Kirchhoff's law, अगर E Y is greater than E X है तो हमें किरचॉफ्स लॉ क्या बताता है, A is equal to E है। इसका मतलब E Y is greater than E X है, इसका मतलब A A Y is greater than क्या रहेगा, ए एक्स रहेगा। बहुत सिंपल था बच्चों, बस लॉजिक लगाना था आपको यहाँ पे। लेकिन इसका अगर प्रूफ चाहिए ना तो आपको प्रूफ भी नेट पे मिल जाएगा, ठीक है। बस आप क्या करो, ये इसका ग्राफ देखो, उतने समय के लिए, इतने टाइम के लिए इसने कितना, दो टाइम स्लॉट्स मैंने यहाँ पे कंसिडर किए है ना। मान लो ये वन सेकेंड का टाइम स्लॉट है, वन सेकेंड के अंदर ये वन सेकेंड का टाइम स्लॉट है, ऐसे हम लोग मान के चलते हैं। तो वन सेकेंड के टाइम स्लॉट में इसने इतना इमिशन किया और उसी सेकेंड के टाइम स्लॉट में इसने इतना ही इमिशन किया, तो दोनों का ग्राफ किसका ज्यादा है, स्लोप ग्राफ का वाई का ज्यादा है, मतलब उसका इमिशन ज्यादा है, इसलिए हम लोग क्या लिखेंगे, E Y is greater than E X. और according to Kirchhoff's law A is equal to E है, उसकी वजह से हम लोग लिखेंगे A Y is greater than A X. ऐसा ऑप्शन हमें दिख रहा है ए, है ना, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा रहेगा यहाँ पे, ए रहेगा। jee 2003 बहुत पुराना सवाल है, लेकिन सवाल बहुत ही अच्छा था, ओके, जो कि किरचॉफ्स लॉ के ऊपर से हम लोग इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब देखते हैं बच्चों आगे का सवाल, जो कि आपको mhtcet 2020 में पूछा गया सवाल है और वो भी बहुत ही आसान सवाल था, जो कि थ्योरेटिकल, मैंने आपको बताया ना, थ्योरेटिकल सवाल है। सवाल देखो क्या है, Kirchhoff's law of radiation proves that, क्या प्रूव करता है, गुड एब्जॉर्बर क्या होता है, गुड एब्जॉर्बर क्या होता है, गुड इमिटर। इतना आसान सवाल सीईटी में पूछा गया था। Good absorber is equal to क्या होता है, गुड इमिटर होता है, है ना। तो उन्होंने उल्टा पूछा है आपको क्या, good emitter is a bad absorber, good reflector, good transmitter, good absorber. ये आपका सही आंसर। इतना सिंपल सवाल आपका सीईटी में पूछा गया था 2020 में। तो बच्चों आज का हमारा बहुत ही छोटा सा लेक्चर था Kirchhoff's law of heat radiation, जो कि है टॉपिक 3.13। कल हम लोग टॉपिक 3.14 देखेंगे एंड देन 3.15, बस इसके दो ही टॉपिक्स बचे हैं इस टॉप इस चैप्टर के। उसके बाद हमारा ये चैप्टर खत्म होगा। अब आगे तो सब लॉज ही है। उसके बाद कल का लेक्चर बहुत अच्छा लेक्चर रहेगा, स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन में डिटेल में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। उसमें हम लोग वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ देखने वाले हैं एंड उसके बाद हम लोग एक और एक लॉ है उसके आगे, that is Stefan's Boltzmann law, ये भी हम लोग देखने वाले हैं। कल उसके न्यूमेरिकल्स वगैरह सब लेंगे हम लोग। आज का लेक्चर छोटा सा था। बच्चों पढ़ाई बहुत ज़्यादा करनी है आपको, पूरा ट्वेल्थ का जो ईयर है आपका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और फिजिक्स उसमें से थोड़ा सा टफ है, तो उसकी पढ़ाई सबसे ज़्यादा करो, ठीक है। अगर लेक्चर एक बार देख के आपको समझ में ना आए तो उसको बार बार देखो, बार बार देखने की कोशिश करो, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो। और टॉपिक को हम इग्नोर नहीं कर सकते। मैं आपको कुछ भी आउट ऑफ सिलेबस नहीं पढ़ा रही, सब सिलेबस का ही है, लेकिन बहुत लेंदी है, आपको उतना पढ़ना ही है, उसके सिवाय ऑप्शन आपके पास नहीं है, ठीक है। तो बच्चों आज हम यहीं पे रखते हैं, पढ़ाई करते रहो। All the very best, thank you so much and bye bye.